देख रहे हैं क्रेजी फोर रियलिटी दोस्तों आपको याद होगा दो हफते पहले बिग बॉस के घर में चार वाइल कार्ट सदस्यों की एंट्री होई थी और वो थे जैसन शाह एलिना कजान, प्रियंका जग्गा और साहिल आनन अब दोस्तों देखने वाली बाती है कि दो हफते में ही सारे वाइल कार्ट सदस्यों से घर से बाहर हो चुके है दो हफते के अंदर चारों के चारों वाइल कार्ट सदस्यों से घर से बाहर हो गए पहले हफते में एलिना कजान एलिमिनेट हो गई वो घर से बाहर हो गई उसके बाद दूसरे हफ़ते में साहिल आनन एलिमनेट हो गई वो घर से बाहर हो गई प्रियन का जग्गा भी एलिमनेट हो गई थी लेकिन बिग बॉस ne एलिमिनेशन के नाम पर उन्हें सीक्रेट रूम में शिफ्ट कर दिया गया वहां से वो 24-7 घरवालों की हरकतों को वाच कर रही है बच्चे जैसन शाह तो दोस्तों जब से जैसन ने कैटरीना कैफ के बारे में ये कहा है कि उसकी वज़े से पार्टनर मुवी और फितूर मुवी में जैसन का रोल कट हो गया था तो उसके ही अगले दिन से वो घर में नजर नहीं आ रहे है बिग बॉस ने उन्हें स्टमक इंफेक्शन के इलाज के लिए घर से बाहर भेज़ दिया है हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया है जबकि किसी भी एपिसोड में ये लगाने की उन्हें स्टमक की कोई प्रॉब्लम है या फिर उन्होंने किसी के साथ कोई स्टमक की प्रॉब्लम शेयर की हो जो इतनी गंभीर हो जिसके लिए उन्हें हॉस्पिटल में इतना लंबा इलाज कराना पड़े खेर इन दोनों बातों का आपस में कोई सम्मंध है या नहीं ये हम नहीं जानते ना कुछ कह सकते लेकिन सीजन वन से लेकर अभी तक हमने जितना भी बिग बॉस देखा है कोई भी कंटेस्टेंट गर से जब भी बाहर जाता है तो उसे दिखाए जाता है और बतायक जाता है बले ही इस सीजन के स्वामी ओम हो या मनुपंजाबी हो अगर मेडिकल इमर्जेंसी के लिए भी किसी को घर से बाहर भीजा जाता है तो उसे शो में हाईलाइट बनाकर अपकमिंग प्रोमो बनाकर बार बार दिखाया जाता है बार बार पेश किया जाता है लेकिन जैसन को Stomach Infection बता कर घर से hospital shift कर दिया गया है और किसी को भी किसी भी कैमरा से कुछ भी बताया नहीं गया है और अब बिग बॉस ने ये अनौन्स किया है कि वो इस शो का हिसा नहीं है ये बात कुछ अजीब सी लगती इतनी गंबिर बात को बिग बॉस ने इतने हलके से कैसे खतम कर दिया खेर सच्चाई क्या है ये देर सबेर पता चल जाएगी लेकिन अच्छे खासे बॉडी बिल्डर जेसन शा को भवान जल्दी ही अच्छी सेहत प्रदान करे इसकी हम काम न करते है गेट बेल सुन जेसन दूसरों दिखते रहे बिग बॉस